गुड मॉर्निंग U.K.G class, कैसे हैं आप बच्चों? आज आपका हिंदी का पेपर है, तो आप सभी के लिए पहले ऑल द बेस्ट। आप अपनी कॉपी में अपना नाम, क्लास का नाम और जो आपका सब्जेक्ट है यानी कि विषय, दिनांक डालिए। अब हम पेपर को देखेंगे। तो पेपर है आपका हिंदी का, जो आपका पास पचास नंबर का है। तो पहला प्रश्न है, चित्र पहचान कर नाम से मिलान कीजिए। ओके, आपका एक साइड चित्र है और दूसरी साइड नाम है। तो आपने क्या करना है, चित्र को नाम से मिलाना है। ओके, पहला प्रश्न है जो आपका पंद्रह नंबर का है। आ गया समझ में? दूसरा प्रश्न है आपका, वर्णों और मात्राओं को जोड़कर शब्द बनाओ। आपने क्या करना है, आपको नीचे वर्ण, मात्रा और वर्ण दे रखा है, तो आपने इनको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। फिर दूसरे में भी आपका वर्ण है, फिर वर्ण है, फिर वर्ण है, फिर मात्रा है। तो आपने क्या करना है, इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। आगे चलते हैं, तीसरा मात्रा, फिर वर्ण, फिर वर्ण। आपने क्या करना है, इसको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। फिर चौथा वर्ण, वर्ण, फिर मात्रा। आपने इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। फिर वर्ण, मात्रा, वर्ण, जो आपका पांचवा है, तो आपने इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। ओके, फिर छठा है आपका वर्ण, वर्ण, मात्रा, वर्ण। इन सबको जोड़ के आपने यहाँ पे लिखना है। फिर सातवां है आपका वर्ण, मात्रा, फिर वर्ण। इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। फिर आठवां है आपका वर्ण, मात्रा, वर्ण। इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। फिर नौवां है आपका वर्ण, मात्रा, वर्ण। आपने क्या करना है, इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। फिर वर्ण आपका दसवां है वर्ण, मात्रा, फिर वर्ण। इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। फिर ग्यारहवा देखिए, वर्ण, मात्रा, वर्ण, इन सबको जोड़ना है और आपने यहाँ पे लिखना है। फिर बारहवां देखिए, वर्ण, मात्रा, वर्ण, इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। तेरह वाला देखिए, वर्ण, मात्रा, वर्ण, इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। ओके, फिर चौदह देखिए, वर्ण, मात्रा, वर्ण, इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है आपने। फिर पंद्रह देखिए आपका, वर्ण, मात्रा, वर्ण और मात्रा, इन सबको जोड़ना है और यहाँ पे लिखना है। ये वाला भी आ गया आपके समझ में। तो ये जो कोई जो प्रश्न आपका दूसरा है ये भी आपका पंद्रह नंबर का है, यानी कि आपने वर्ण और मात्रा को जोड़ के शब्द बनाना है, शब्द को आपने यहाँ पे लिखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आपका प्रश्न तीन, यानी कि तीसरा प्रश्न है, आ की मात्रा वाले दस शब्द लिखिए। आपने आ की मात्रा वाले दस शब्द लिखने हैं, जो दस नंबर का है आपका। प्रश्न चार, खाली जगह भरो। आपको यहाँ पे जो आपका क वाला है, यहाँ पे आपका डैश डैश को मारना पाप है, यानी खाली जगह है। और इसमें आपको कोष्टक में दो जो शब्द दे रखे हैं उनमें से जो सही शब्द होगा आपने खाली जगह में भरना है। यहाँ पे मृग और वृक्ष है, जो सही है उसको आप यहाँ पे भरेंगे। ख, हिमालय डैश डैश बर्फ का घर है। यहाँ पे भी आपका दो शब्द हैं, पर्वत और दर्शन। इन दोनों में से जो सही होगा आपने यहाँ पे लिखना है। फिर गौ, बाजार से डैश डैश केले ले आना। इसमें भी दो शब्द हैं, जो सही शब्द होगा आपने यहाँ पे लिखना है। एक है छह है और छी। ओके, तो आपने यहाँ पे जो सही होगा उसको लिखना है। ये वाला आ गया समझ में। तो ये आपका छः नंबर का है।
मतलब जो आपका एक है दो नंबर का, फिर एक है दो नंबर का और एक एक है दो नंबर का, यानी कि पूरा टोटल छः नंबर का है। अब है आपका लास्ट क्वेश्चन पांचवा, र रेफ की मात्रा वाले चार शब्द लिखिए। आपने क्या करना है, रेफ की मात्रा वाले चार शब्द लिखने हैं जो आपका चार नंबर का है। ओके, आपका इतना सही पाँच क्वेश्चन है जो आपने अपनी कॉपी में करने हैं और अच्छे से राइटिंग में करना है। ओके, और जब आपका पूरा पेपर सॉल्व हो जाएगा, यानी कि आप पूरा पेपर कर देंगे, तो आपने अपनी कॉपी को स्कूल में जमा करना है दो बजे से पहले। ओके, दो बजे तक का टाइम है, तो आप दो बजे से पहले भी जमा कर सकते हैं। ओके, और आपके लिए एक बार फिर से ऑल द बेस्ट. अच्छे से कीजिएगा और अच्छी राइटिंग बनाइएगा। ओके बच्चों, तो कीजिए आप अपना प्रश्न अच्छे से करना। ओके।